सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन धर्प्रिबंदो बड़ाई शुब समय हैं आप भुक्तों को जया आर्ति का प्राप्थ हुआ है इस आर्ति की पर्मवित्र बेला में इस पर्मवित्र स्थली पर वैठ करके जब जनने यक्त माता की रादिना करने का पुन नर्जित करने का इस यक्त माता की विशेश क्रिपा प्राप्थ करने का आप भुक्तों को सभाग्य प्राप्थ हुआ है इस समय वसांतिक नवरात्र चाल रहे हैं और वसांतिक नवरात्र का सब्तम नवरात्र है माभगवती की जो नो रूप है और नो रूपों में माभगवती का यह सात्मा रूप जो है ये काल रात्री का है आज के दिन सादक जन जो है इस माभगवती काल रात्री के सरूव का जो है ध्यान करते ही और अपने मन के इस्तिति को जो है स्यासर चक्र में जो है इस्तित करकर के भगवती से पराथने करते हैं कि माभगवती ये काल रात्री हम सब भक्तों की रक्षा करें हम भक्तों का लियान करें शित्रों पर विज़े दिलाएं अंक संग रक्षा करें और सुर्वत्र जहे महाभगवती सब का शुब करें वास्ते में महाभगवती काल रात्र को सुरूप है जिसके बाल खुले हुगे ही ते नेत्र ही बड़ा विक्लाल रूप है और इनके शीर का जो है भर्ण जो है जी अंद का रात्री की तरह जो है एक दम से काला है जैसे सभेंकर सुरूप है वस्तों में एक नाम जो है इसका शुवम करीवी है जे भक्तों का शुव करती है दुष्टों को नाश करती है और इसका जो अपासग होता है मा भग्ति का सादिक काल रात्री की जो अपासने करने वाला जो है उसको कभी जो है रात्री भहनी होता है उसको कोई भूत प्रेत बादा जो है बहन नहीं होती है बाल ग्रह बादा भी जो है जे दूर होती है ना उसे जल के राशी का जो है भह होता है ना अगनी का भह होता वास्तों में इस काल रात्री की उपासने करने बला जो सादग है उसकी कभी अकाल मृत्तुनी होती है बैपूर नाजगव हो करता है और जी भगवती हर स्थान पर अंक्संग यहें उनकी रक्षा करती है जे भगवती एवं भगवती देवी सा नित्यावी पुना-पुना यक्त की रक्षा करती है जब जब भी जो है इस सिस्टी पर यह अत्तां की फ्याल जाता है तो किसने किसी रोम में इसका प्रादुराब होता है यह शक्ति की रोम में इनका प्रादुराब होता है उन दोस्टों का जनाश करती है और भगतों की रक्षा करती है तो पुना- प्रज़वre नाम तुस्ता रिध्धिंप्रयश्य ति और यही विश्व को जो है ये मोहित करती है सारा यक्ट जो है जे मोह में पढ़ा हुए इसकी कृपा को जुना को चुछ और शूंबव नहीं चाहिवा धन मोहे, संतान मोहे, घर ग्रस्त का मोहे, अन्यन जितनी जो मोहे, इसी भगवती नहीं सारे यवत को मोहित का रखा है चाहिव को ज्ञानी ही, चाहिव तवस्वी ही ज्ञानी नमचेतां से धी भगवती सा भलादा कृष्य मोहाया, महा माया पर यश्य दी जी, बड़ बड़े ज्ञानियों को तवस्वी को भी मोह के गयरे घरत में गिरा देती ही, फिर सामाने मनुश्का कहने ही क्या इसलिए भगती जिने इसकी क्रिपा प्राफ्त करने के लिए क्या हूं कि जग जणने के जिन पर क्रिपा हो जाती है, वही इस मोह से यहीं मुक्त होते हैं उने को जब भगवती ऐसा ज्ञान देती हैं, जिस ज्ञान से भलिभूत हो करके दासाधक जो ही, इस लोक में सो सुखों का भोग करते हुए, उनका प्रलोग भी कल्यान हो जाता है। जिस भगवती प्राथना करने पर यह संतोष्ट हो करके जिब इध्यान देती हैं, सम्रिध्धी देती हैं, सब और से भगत्र कल्यान करती हैं, और महा प्रले की समय जो ही, ब्यावत्म तहित जगलम भ्रह्माड़ मन येश्वर महाकालया महामारी सरूपया। जही महामारी की समय जो है, जही भगवती जो है, प्रहले काल में जो महाकालय ही, ब्रह्माड़ में जो ब्यावत्म होकर की, ब्यही समय समय पर जो है, महामारी होती हैं, और व्यही समय समय पर जो है, अयन्मा होती हुई भी, सिष्टी के रोब में जो है, प्रक्त होती हैं, और जिस नातिने देवी समय अनुसार जो है, संपुन भूतों की पराणियों की रक्षा करती है। मुनुष्य के अवधे के समय, उनके उनति के समय, जही भगवती जो हैं, जही उनके घरों में लक्ष मिर्वाजवन हो करके अवधे को देती हैं, उनति को देती हैं, सुक देती हैं, शान्ति देती हैं, और सर्भात्रुन भक्तों का मंगली मंगल करती हैं। और इसकी पूजा जो है, जो भक्त जन प्रहे दिन देवी की पूजा करते हैं, और पूजा कभी धान कोई बहुत बड़ा नहीं है, कि भगवती की जो पूजा करने वाला भक्त है कहा है, माने स्वयम कहा है, सता संपोजदा पुष्पेर दूप गंदा दिवेस्तता ददाते वित्तम पुत्रांच मतिम धर्मे गतिम श्वा, जे भगवती जो पूजदा गंद पुष्प दूप दीव नभेद्य जो पंचव चार पूजा जो बतलाएगी, कि आप जो है, शनान करवाते हैं, तिलक करते हैं, पुष्प ज़वाते हैं, दूप और दीव जो हैं, नभे सदा सरुदा परसंड रहती हैं, और परसंड हुकर के, जे मावगवती, उन भक्तों को दल लक्ष्ण का वरधान देती हैं, संतान सुक देती हैं, धार्मे मती देती हैं, धार्मे बुद्धी देती हैं, धर्म की और जो है, जे ले जाती हैं, और उत्तम गति को देती हैं, इ इस देवी के शर्नक दो करके, इस महा अग्वति के पास ना, मा की राधना जो है, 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 कारणे देवी है यही भगवती की पास नहीं कहते हैं वह सोटा जाव दिर्शान दे रहा हूं कि वास्ता मनुश्य को धर्म के मार पर चलते हुई है अपना जीवन रहते हुए है अपना कल्यान जोसे कर लेना चाहिए क्यांकि यही एक श्रीर जो साधन है और साधन के द्वार है यही व्यक्ति साधना करता है तो उसका यही लोग भी कल्यान मा होता है और पर लोग भी कल्यान मा हो जाता है यही जीवन रहते हुए ही आप भले कर्म जो हैं बैक कर सकते हैं जब जीवन समावत हो गया क्यांकि यही तो सब सांते हैं कि काल जो है सद्दाव सरुदा जही सब की सिर पर बैठा हुआ है और कब जे गला दबाया दें कुछ पता नहीं और समय जो सब का निश्ट है और किसी को पता नहीं कब समय आएगा इसलिए समय रहते हुई प्रारम में ही धर्म के मार पर चलते हुई धर्मन कोड कर्म जो है ये करते रहना चाहिए कहते हैं कि एक राजा थे राजा के एक ओदेश्य था कि अपने राज्य की राष्टर की वृद्धी करना खुब खजाना भरना अन्यन देश्टों पर आक्रून करना उनको ये अपने साथ मिला करके इस प्रकार से जीवन भर जो है उसने खुब जो है दन सपत्ती जो है जो है राज्य की वृद्धी राष्ट की वृद्धी उसने की और कभी धर्म कर्म नहीं किया कभी धर्म कर्म नहीं किया कभी उगवान का समन ने किया कभी ध्यान ने किया कोई सत कर्म नहीं किया तो कहते हैं एक दिन राजय जो थे सोय हुए थे रात को उनको सपन आया एक काली शाया जो है उसके सामने आई और राजय को कहा है कि राजयन कल सूर्ज असे से पहले मैं आपको लेने के लिए आउंगी आप कल साहिं कल सूर्ज से पहले ठीक स्थान पर ठीक समय पर आप पहुँच जाना राजय ने कहा कि क्यों तो इसने कहा देखो मैं काल हूँ मृत्य हो और आपका समय आ चुका है कल सूर्जर से पहले मैं आपको लेने आऊंगी तो आप सूर्जर से पहले ठीक स्थान पर ठीक समय पर जो है आप पहुंच जाना और आया जो था वैगभर आ गया कि मृत्तु आगे बाइवेत हुगा चलाने लगा सिविरानी बहां पर आगे मंत्री आगे बैद्दे आगे गराजों को क्या हुगा सब जो इसको देखने लगे वो आगे पीशे देखें जी सब क्या है कालिश आया जी क्या थी और सामने जो है उसकी बालनी जो मुझा सुनाई दी तब जो है राजन बे सपन जो था बुतलाया सब को तब जो है सबने जही का जो विद्ध्वान थे मंत्री थी अन्यन से लोगन जो है कहा कि सपन सपन होता है जो कुछ नहीं होता है आपको ऐसे भई हुगा है और जदी ऐसी बात है बहे कालिश शाय आई है आपको लेने के लिए तो जहीं कहीं आगे पेशी होगी अब ऐसा कीजिए राज मेहल को शोड करें कुछ दिनों के लिए आप कहीं बाहर चले जाएए किसी ने जो स्मझाया नहीं कि क्या मृत्तु आ चुकी है मृत्त कुछ दोखा दे रहें कुछ सतकर्म करें कहती है कि वुग्वान नजहां तक है अन्त काले sacrificing मामेव 1908 लिवरम जहा पर जाती सा मधभावम जाती नास्तास्तर संस्य है जो गीता में पुग्वान कृष्ण स्वयम का है कि अंतिस स्वयम में अंतिस स्वास में भी जदी कोई मेरा समन करता है मुझे याद करता है बैं मुझे ही प्रावत होता है तो इसलिए कभी जीवन में कभी समन किया नहीं ध्यान किया नहीं तो अंतिस स्वयम में ध्यान कैसे इसलिए जो है भ्यक्ति को समय रहते हुए पुग्वान की रादना जी जब पाठ जी धर्म कर्म जो है दीन दुख्य की सेवा परवकार जो है जी करते रहना चाहिए राजय को जब सबने समझाया कि सपन सपन होते हैं आप राज महल से निकल जाएए कहें कुछ समय के लिए आप कहीं दूर चले जाएए बैकाली शाय इदरी होगी जदी आएगी तो आप तो जहां पर होंगे नहीं तो किसको मारेगी वो राजय नकाएं जे बात तो ठीक है कवो जीवन भर कोई अच्छा काम किया नहीं करवे वगवान का असमन की नहीं थे तो कैसे आसी बुद्धी आती और फिर जो मंत्री होते हैं बाग की यह उते हैं बैमभी बैसे ही हो जाते हैं जैसा संग हो बैसा ही रंग लगता है तब जो है राजा जो है घोड़े पर सवार हुए उसमें जे गाड़ियों का जो है जे नहीं था घोड़े पर ही राजा जो है आगे पेशे जाते थी राजा घोड़े पर सवार हुए और राज महल से निकल पड़े गोड़ा बहुत तेजी से धोड़ा और चलते चलते जैसे साइंकाल हुगा तो राज्जी से ही बहुत धूर निकल चुका था सूर्जस थोने वाला था राया घोड़े से नीचे उत्रें रूतर करके घोड़े की पीड़ योते थव तफाने लगे और घोड़े का धन्यवाद करने लगे कि तेरा बहुत धन्यवाद थोड़े से समय में इतनी दूर मुझे अब ले आए इतने पीशे से दकाली शाया भी राजया की पीट थफथपाते भी उसने कहा कि राजयन आपका भी बड़ा धन्यवाद बहुत धन्यवाद आपका जो है क्योंकि आपका जही स्थान था जही समय था और आप समय से जहांपार पहुंच गे आपको कोई ऐसा ज्यानी पुर्ष नहीं मिला कि कम से गाम आपको अंते समय में समय आ चुका था तो जो समय मिला प्राता काल से साइन काल तक बहुत कुछ कर सकते थे ऐसे राजया हुए हैं जिन्हों धाई घड़ी में अपने मोक्ष प्रावद कर लिया राजया प्रिक्षद हुए साथ दिन में जो उसने मोक्ष प्रावद कर लिया था आपको समय मिला प्रावद तो आपके पास कोई सद्गूरो को ग्यानी पुर्ष आपको नहीं मिला वो आपके बाहां था नहीं, जहां फिर उसको घ्यान नहीं था, जिस कारण से आप कोई अपने कल्लेंड के क्यों की, कहते हैं कि जदी आजो शेज हैं, आपके पाप कर्म इतने बढ़ चुके ही, ति मृत्तू पहले भी हो सकती हैं, जिसे हम अकाल मृत्तू कहते हैं, दुरगटना होने से, जदी भ्यक्ति धर्म कर्म करता हैं, यव पाड़ करता हैं, उससे बैकर्ष जो हैं, बैफिपत्ति ये टल जाती हैं, और अमनोशी ये पूर्ण आजो का भोग ये हैं, बैकर सकता हैं, आजो शेज हैं, तो आजो के बिद्दी होगी धर्म कर्म करने से ज़िए आजो शेश नहीं है तो आप धर्म कर्म करने से उसका परलोग जो है बैसुदरता है इसलिए बैं राजय से बैकाली शायों से कहने लगी कि सद्गूरू और भक्ति के अभाब में वास्ता में मुनुश यही उसी दुख के पास पहुंच जाता है जब पता चलता है त ज़र समय हाथ में है ही नहीं फिर कैसे उसमय कहे कि मैं उसके धर्म कर्म करूँ ध्यान करूँ और जो समय मिलता भी है व्यक्ति को और समय का सदुजोग ज़िए कोई करता है निश्य रूस उसका कल्यान होता है ज़िए उसकी आज उसेश है आज उसके भृद्धी होगी पुष्टे कोई अपने कळियान चाहते ही। आप ने उननति चाहते हình। अपनी जीमन जातर स्वगत ही... उने hanga nu ! धर्म के मार पर चलते हुई , धर्मन कोर्म करते हुई . मा जंजननी , जंतमाता के शर्नक्त हुकर कि मा भुगती की रादन , मा की अरचन . मा की पुजा, मा का ध्यांग, मा का स्मन, मा के नाम का जब जो है, मा के दर्शन, दर्शन से मुनुश्य के पापा का नाश होता है, जे जो आद धर्म कर्म करते हैं, इससे पुन्ने के वरिद्धी होती है, और जीवन जो है, सुगद हो जाता है, जे स्थान पर बैठे हुई है जे तपा सलिय तबू भूमी ही, इसी स्थान से होकर के मा वैशन दिवी ने इस गुफ़ा के अंदर परवेश किया था, और गुफ़ा के अंदर पिंडिक रूवराजमन होकर के मा भगवती तब कर रही है, जब घोर कल जोगा जा तब इनका प्रादुरवाब होगा, जे प्र सरस्वती है, और जे तीन शक्तियां ऐसे, जे ही एक ऐसा स्थान जहां पार, जे तीनों शक्तियां एक साथ विराजमन हैं, और जिन भगतों के इन तीनों शक्तियों का शिर्वाद, तीनों शक्तियों किरपा हो जाती है, उनकी जीवने कभी किसी परकार की कमी रहती ही नही महाकाली जो कष्ट को दूर करती है, रोगों से मुक्ति देती है, शत्रों विजद लाती अंक्संग जो है, जे भगवती महाकाली जे रक्षा करती है, महालक्ष्मी जो है, जे दन लक्ष्म का वर्धान देती है, परमेश्वर को देती है, दन धाने के वृद्धी करती है, कार इनी का जीवन में महत्व है, जिसका ववेग, जिसके बुद्धी ठीक है, जो धन लक्षमी का जो है, धन शक्ति ठीक सधुजोग करता है, और श्रील शक्ति का ठीक सधुजोग करता है, जो करनिय कारे उनको करता है, तो उसका कल्यान है, इस लोग में भी और पर लोग में भी आप बड़े भग इशाली ही, जो नमरात्रों में क्यांकि ग्याइखति पूज के आमसी भगवती की बुजा अराध्नरा तर फिर्व करते हैं। कि पूजा जो होती हे। जब करें और माँ से प्रात्र न करें आप सभी माँ भव्यति के चर्णों का ध्यान करते हुए माँ भव्यति के मूल मंत्र का पाठ करेंगी इस मंत्र का जब करने से और माँ के दिरवार में आकर की इस पिंडिक रुम माँ के दर्शन करने से भक्तों पर इन तिनों धीवों क पूर कृपा योह जे बनी रहते हैं, सविश मंत्र का पाठ करेंगे। तो सभी भक्तों के लिए एक विशे सोचना है। और कल अस्त्मी युक राम नौमी का भ्रतवी काली है। जो अस्त्मी का पूजन करकरके, साखा पूजन करके उनका विशे सोचन करते हैं, बैप्राता काल जो है, बैशा कर सकते हैं। जो नौमी में करना चाहते हैं, जो नौमी में करते हैं, उन्हें बारह मज़े के प्रावजे करने पूजन करके, साखा पूजन करके उसका विशार्जन जो हैं, जेक कर सकते हैं। यहां पर प्रत्यक नौरात्रों में बिश्व कर लियान के लिए शरी माता वैशन देवी स्तापन वोड की ओर से सचंडी यग्ड करवाया जाता हैं, उस जग्ड की प्रत्म नौरात्र में यग्ड प्रारम हुआ था, और कल उस जग्ड की पूरनावती जो हैं, जे एक वज जग्ड की पूरनावती होगी, आप भक्तों को, जे साधर नमंत्रन है, क्या एक वज़ी जो है, जे जग्ड शाला सरसुदी भवर में हैं, भाम पर यग्ड का योजन चल रहे हैं, और एक वज़ी भाम पर जे आप पूरनावती के समया करके, जग्ड की पूरनावती देख करके आप पुन्य के भागी बनी, पुन्य प्राप्त करें, कहते हो यग्ड करता है, जो हवन पूजा करता है, और अंतिम दिन जो है, जो वहां जाकर के पूरनावती देता है, उसको भाम प्राप्त होता है, वहां जाकर के पूरनावती देना, तो कल यग्ड की पूरनावत यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन